जुन्ड मुवी कैसी लगी? मुझे जुन्ड मुवी बहुत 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 अच्छी लगी और ये मैंने बहुत अर्से बाद देखा है कि ठेटर में लोग मैं भी छोटी-छोटी चीजों को लेकर इतने भावुक हो गए और वीजविश में तालियां बज रही थी देखे इस चीज को बनाने की प्रेड़ना नागराज मनजुनात पोपट जी को वहीं से मिली होगी तो स्टोरी में कुछ नया पर नहीं है स्टोरी हमें पता है बट मुझे लगता है इस फिल्म को हमें स्टोरी से कई आगे बढ़कर देखना चाहिए जहां पर इस फिल्म का उदेश है कि हम ये एक दूसरे को बताए कि हम सब के अंदर एक प्रतिबा है और हम सब को एक दूसरे की मदद करनी चाहिए और कोई किसी से कम नहीं भले हमारे बीच में कुछ समाजिक दिवारे हो मुझे लगता है इस फिल्म को बनाने का बड़ा मकसद यह मेसेज पहुचाना है लोगों के लिए आपको किसका परफॉमेंस जादा अच्छा लगा इस पूरी पिच्चर में मैं अगर आपको सच बताओं मुझे सबसे बड़िया परफॉमेंस उन लोगों का लगा जो शायद से बिल्कुल जाने माने लोग नहीं है जो पूरी फुटबॉल टीम बनाई गई है वो सब एक से एक बढ़कर किरदार थे और ऐसा लग रहा था कि यह शायद हमारी बीच के लोग है और हमने इन सब को देखा है मुझे सबसे जादा पसंद आया जो में जिसका अंकुष मेश्राम जो है फिल्म किरदार उनका और एक बहुत ही छोटा बच्चा है उनकी टीम में जो आपको देखके आपको उससे पहली नजर में ही प्यार हो जाएगा मेरा थिजए जहीं कि पिच्चर का गाना केसा है विल्म काना जो अगया है मुझे जहां लिखा तब है जो पर्टिक्लर सीन्स बत्ते हैं उस चीज पहुत उप दिन बर दिन की जिन्दगी है और कैसे इन लोगों का एक अटिटूड है वो बताया गया है और उसको बहुत ही खुबसूरती से प्रस्तुत किया गया है मुझे वो गाना सबसे अच्छा लगा पूरी फुरी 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 इस मुवी को दूंगा फ़ी वड़ फई स्टर बह बहुत अच्छे से उनने दिखाया है कि कैसा डिस्क्रिमिनेशन होता है और कैसा बिहेव हमको करना चाहिए तो इस अच्छा मेसेज है कि एक कोई भी आक्टिविटी आपको कोई भी चीज से अगर वो बूरी चीजस उससे दूर कर सकती है तो इट वस गुड मुवी अच्छे मोपस हो वो भी हो जाएं वोकि दो लव टोड वोच अगर चुन अगर शको और ऐसकर ऑटा है तो अबर दन राड़ आप्छी दिखला वांगे तोड ड़ा किस्का पॉद में कर सकते कि बोडरों है अबरेसड ।ॉद का इक looking कर दो एक फिर खेलों कि फिर वारस फिर जरोगी दोप्रफिस्टिक युड युट नारधि फिर बनाते हैं मुवी अच्छी है लेकिन बहुत लंबी है युझा दिहान देना चीएहते हैं जो इसके लिटर से कुद्व आवभव ने रेंडम सेंस जाले हैं मुवी अच्छी थी, एंटिटेनिंग है, लेकिन म्यूजिक भी बहुत अभरेज है, अजया, तुलको म्यूजिक जो हमने साइराट में देखा है, उसके सामने कुछ भी नहीं होगे, म्यूजिक बहुत अभरेज और एडिटिंग के अफ़ो ध्यान देरा चाहता है, तो किसका मैं सब्सक्राइब अच्छा लगा है, अमिताब बच्चन के वारे में हमेशा ही बहुत ही बहुत ही एपटलेस्टी रोल करते हैं, लेकिन चाया कदम जैसे सीजन अक्रिस जिनको वरनबात लोंचा में देखा तो उनको वेस्ट किया गया है, रिंकु राजपूत आकार स्थ टेखा है कि विजयँआ की लिए आध सोरी कि लिए लाजप स्टोय है कि कि अन्होंने कि広मक की के अज़ने कि पाल क दो थेहां कि चाहिएजन को ना कुछ और जड़िटेटी साया है जिसको अरामसे अड़ कर निकाल के अखा सकता है इसकाμέने से ज्ञक्षी लिए इचा क् तो आपको फिल्म कैसी लगी बहुत बहुत अच्छी लगी पहले तो जैहिंद, जैमारास्ट्रा, जैभीम इसमें निचले वर्गो कोस मतलब कैसे किस तकलीफों से जाते हैं वो दिखाया गया असपसे बड़ी बात और कैसे समाज उनको आगे नहीं बढ़ने देती है जैसे आज आप शायद हिंदी बोलते हैं जैसे मैं बंगाली बोलता हूं कि मेरे आसपस लोग वही बोलते थे तो अगर जैसे लोगों को आप जिस तरह का परिवेश और परियावार अंदोगे वो ऐसे ही बनेंगे I think that's something we should learn from this movie and should appreciate नागराजी आपको किसका परफॉर्मेंस अबसे राजा अच्छा लगा अमिता बचन जी का या नागराजी अमिता बचन जी तो like there's no point you can not like him He's to there. वो तो मेरे जहन में बसे चुक है अगर बुरी भी आटिंग करें we'll find it really awesome लेकिन वहाँ पर एक बच्चा था जिसके जैसे मेरा green है उसका red था है My god his dialogue delivery, his timing is so fabulous I liked after Amitabh Bachchan that particular guy's dialogue delivery and his camera presence How was the storyline of the movie? We know the story before, because in 2014 this story came to me and Amitabh Bachchan and Amitabh Bachchan interviewed us all, we have seen it but Nagaraj Ji has built it well and the story is king here Okay Fine How do you want to start the film? See I always give 5 on 5 to films because it's not easy to make such a film but with Mahanaik people who have just come for the first time on screen it's tough so I would say it's a very great team that they have built up to pull out this film Thank you so much Pleasure Mujhe toh boring lagi picture because it's the biggest, very long picture it's on 3 hours so audience can't wait so much so much I have heard about it The first experience was the best thing about him It's the best thing The new parts of his character the new characters are a lot of confusion you can't show a bit of background It's not something about him its not a smooth detail its not something about him the new parts of his character It's the best thing in which parts of their character why was the new characters? The new parts of this movie From this movie Laatmaik people That was the title song but the same song How many times are you involved in the song You want to start the song? One Two देखे पिक्चर एवरेज लगी बहुत सूपर डूपर नहीं लगी मतलब इस मूवी में बताया यह गया है कि नीचे तबके को लोगों को उपर ले जाने के लिए अगर प्रयत्न किया जाए तो वो पॉसीबल है लेकिन प्रयत्न करने वाला बहुत ही मतलब उम्दा काम करता ह है और वो करके भी दिखाता है अमिता बच्चन बहुत सालों बाद अभी स्क्रीन में आए तो उनका एक्रेज भी है उनकी एक्टिंग भी बहुत जबर जस्त है और इन्होंने इसमें बहुत अच्छा रोल किया है डाइरेक्शन हुआ इस थोड़ा साथ पटा लगा बहुत अच्छी हुई लास्ट में कि स्पीच आती है अमिता बच्चन की वो इतनी इंप्रेसिव ती इतनी इंप्रेसिव जिसका कोई हिसाब नहीं बहुत अच्छी तरह से समझाया कि अगर हमारे समाज ने टेलेंट को आगे बढ़ाना है तो जो बढ़ चुके हैं उन्हो अच्छी लिए उस दिवाल को निची करनी पड़ेगी तो ही इस देश में से टेलेंट बाह रहे हैं वो बहुत अच्छा पुला है अपको सबसी जादा किसका परफॉर्मेंस अच्छा लगा इस पूरी पिच्छर में परफॉर्मेंस इसमें जो स्लम के जो किड्स बतायन है उसका सब का डिफरेंट काइंड ओफ रॉल है अमिता बच्छा नहीं नमबर बन है आपको गाना कैसा लगा इस पिच्छर के गाना इंस्पिरेशन लेवल का है मोटिवेशन होता है इसे मने किसी भी तरह से इन्होंने लगान बनाने की कोशिश की कि गेम है वो क्रिकेट चा और लोगों कमान जीत लें इस तार वाइस अगर देगे इंटर्टेन्मेंट बहुत कम है इसलिए स्टार वाइस तो ढ़ाई या तीन बहुत मुश्किल से होते हैं बहुत अच्छी लगी बहुत अच्छी पिच्छल लगी खासकर अभी तब बच्छा जी का काम बहुत अच अच्छा लगा कि बिल्कुल एक्चूल है ऐसा कहीं से आटी बीचर कहीं से नहीं लगा बहुत अच्छी पिक्चर बनाई लगा आपको सबसे ज्यादा इस पूरी पिच्छन में किसका परफोर्मेंस अच्छा लगा अभीता बच्चन जी का या जो छोड़े मुझे जो में आगी जो छोटायों बच्छे नहीं बच्चे तहीं उनका ही बहुत अच्छा रोल ता बहुत अच्छा काम किये ृण इस तो किसे को equally कि आदमी काह से जा सकता है यह इसमं एक सिखने बहुत च्छा पिच्छर मोवी स्टोरी बहुत अच्छ थी उसका फिल्मान कर बहुत चक्छा था शुटिंग के प्लेशेज बहुत अच्छे थे सब यह उरिजिनल लग रहा था कहीं से नहीं लग रहा कि आर्टी चले बहुत दिनों बाद ऐसी पिच्छर देखने मिली कि जो ब्रीजिनेलेटी देखने में ली यह तो कोई आर्टिपिचल पाना बिल्कुल नहीं दिखाया चाहिए इसको इसटार देना चाहेंगे मैं इसको बिल्कुल वावजटार देना चाहूंगा मैजिमम स्टाइब चाहूंगा